बिश्वासो चोक्यों करो बेवस्था अपरे केंद्रोर फोकुस। सरल करो प्रणाली पाई बजेटरे बेवस्था। दिभ्यांकों कपाई बड़ खोशना। त्रूटे सुधारी बापाई करो दातांकु समय। टाक्स स्लाप अपरी बरती त। करो दातांकों कपाई बजेटानी ची भलक्खबर। एबे टाक्स रिटरन समरे त्रूटे थिले आउँ आईन कतो जामेलाकु सामना करी पेनी करो दाता। आई टी आर त्रूटे सुधारी बाकु दुई बर्ष महलात। बजे टूप स्थापन पड़े ए घोषणा करी छती केंद्र अर्थमत्री निर्वणा सितारमन। दुई बर्षो मत्योरे सानी आयकर रिटरन दाखला करी पारीबे करो दाता। सेवडी दिभ्यांकुप करिया रिहाती ह्जोणा करी छती केंद्र सरकार। दिभ्यांकुप बापा माच खिमा अभिहाबक इंस्रौांस पलिशिरे रिहा दियोँ सुबिधा पाई प्यारिबे। सेवडी राच्यो सरकारी कर्मचरींको नपी एस माध्यों मरे करो तानोरे आसो स्ते देश्चांती केंद्रो सरकार राच्यो सरकारी कर्मचरींको पोई नासनाल पेंसन स्कीमरे टाक्स डिडरुए जोगजी परदीश तरु बढै चोउद परतीश national करा जये छी जहांकि केंद्र सरकारी कर्मचारिंक सहस्समार। सेपरी समबाई समिते गुडिक देवतिवा अल्टनेट मिनिमम टाक्स को अच्छरा दसमें के 5 प्रतिशतरू, पंदर प्रतिशतको कमाई द्या जाई छे। Some taxpayers may realize that they have committed omissions or mistakes in correctly estimating their income for tax payment. To provide an opportunity to correct such errors, I am proposing a new provision permitting taxpayers to file an updated return on payment of additional tax. This updated return can be filed within two years from the end of the relevant assessment year. Virtual Currency आयो उपरे लागिपाँ 33% टाक्स और्त मत्री बजेटे उपस्थापन पड़े एगोशना करी छत्ती Crypto आयो उपरे लागिपाँ 33% टाक्स Virtual Digital Assets ट्रें 33% टिकल्स For the taxation of virtual digital assets, I propose to provide that any income from transfer of any virtual digital asset Shall be taxed at the rate of 30% In view of the COVID pandemic, I propose to extend the period of incorporation of the eligible start-up by one more year That is up to 31-3-20-23 for providing such tax incentives Mark 30.33% Startup को ट्याक्से इंसेंट्चेप खोशना करी छत्ते ओर्त मत्री तेवे आयो करो च्छाडु स्थीमा ओपरीवर्ति तरह छे बिरोरी बोर्ट और गस्निष झाल